हेलो दोस्तों, मैं हूँ शिवानी और स्वागत है आपका Shivani Ki Rasoi में। तो आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ कच्चे आम से बने बहुत ही टेस्टी खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी। आप इसको आम का मुरब्बा भी बोल सकते हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है और आप लोग इसको एक महीने तक आसानी से स्टोर करके रख सकते हैं और खाने में काफ़ी टेस्टी लगेगा। तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आम की खट्टी मीठी टेस्टी चटनी बनाने के लिए यहाँ पे हम छः मीडियम साइज़ का आम ले लिए थे। ये एक केजी से थोड़ा सा कम था और इसको हम इस तरीके से लंबे लंबे पीसेस में कट कर लिए हैं। छिलका हटा दिया और गुठली भी हटा दिए हैं। ये जो आम था वो थोड़ा सा कच्चा था और थोड़ा सा पका हुआ था, वैसा हम आम लिए हैं। आप चाहे तो पूरे कच्चे आम का भी बना सकते हैं। ये थोड़ा सा मतलब पका था लेकिन ज़्यादा मीठा नहीं था, खट्टा ही था। तो उसको हम इस तरीके से कट कर लिए। तो चलिए सबसे पहले हम इस चटनी के लिए मसाला रेडी करेंगे। तो मसाला बनाने के लिए गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दी है। उसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच मेथी दाना और एक चम्मच सौंफ डाल देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके और इन सभी चीज़ों को ड्राई रोस्ट करेंगे। इस मसाला को चटनी में डालने से चटनी का जो टेस्ट है वो एकदम दोगुना बढ़ जाएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है ये चटनी। तो लगातार चलाते हुए अच्छे से इसको सभी मसालों को अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो मसालों को कुछ देर के लिए भून लिए हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो चुका है और इसमें से अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो गैस को ऑफ कर देंगे और इस मसाले को अच्छे से ठंडा कर लेंगे और उसके बाद इसको हम ग्राइंडिंग जार में डाल के पीस लेंगे। अब हम फिर से गैस ऑन करके सेम कढ़ाई चढ़ा लिए हैं और उसमें डाल दिए हैं चार से पाँच चम्मच Refined oil और Refined oil को अच्छे से गर्म करते ही उसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच Kalonji और उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, पकने देंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे कटा हुआ आम। तो आम जो हम कट करके रखे थे वो हम इसमें सभी आम को डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और आम को हम दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे तेल में, ज़्यादा नहीं, बस दो मिनट के लिए फ्राई करना है बीच बीच में चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे। तो चलिए इसको मिक्स करके और दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो आम को हम दो मिनट के लिए तेल में फ्राई कर लिए हैं, ये आप देख सकते हैं थोड़ा सा ये गलने भी लगा है। तो चलिए इसको मिक्स कर देते हैं अच्छे से और उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे चीनी और gur. तो जी हाँ दोस्तों, हम दोनों चीनी और gur दोनों का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो एक कटोरी यहाँ पे हम gur डालेंगे और एक कटोरी से थोड़ा सा कम डालेंगे चीनी। आप चाहे तो सिर्फ चीनी या फिर सिर्फ gur में भी बना सकते हैं। हम दोनों चीज़ डाल रहे हैं जिससे कि टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। अगर आपके पास चीनी gur दोनों हो तो दोनों डाल सकते हैं, नहीं तो सिर्फ चीनी या फिर सिर्फ gur से भी इस चटनी को बना सकते हैं। तो gur और चीनी को डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और चीनी और gur को मेल्ट कर लेंगे। और आप देख सकते हैं डालते ही ये मेल्ट होना शुरू हो चुका है। तो इसको अच्छे से मिक्स करके मेल्ट कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, चीनी और gur जो है वो मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच प्लेन नमक और एक चौथाई चम्मच काला नमक। इन दोनों नमक को डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक डालने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और टेस्ट भी बैलेंस होता है। तो नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद इस चटनी को हम पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे ही पकाएंगे, बीच बीच में चलाते हुए ढक के।
और बीच बीच में चलाते हुए पाँच मिनट के लिए पकाएंगे या फिर तब तक पकाएं जब तक ये जो आम है वो अच्छे से पक ना जाए, लेकिन ढक के ही पकाना है और बीच बीच में चलाते रहना है। तो चलिए इस चटनी को पकने देते हैं। तो चटनी को पकाते हुए पाँच मिनट हो चुका है, तो इसको हम पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए अच्छे से पका लिए हैं। और ये देखिए दोस्तों, चटनी जो है काफ़ी आपको लिक्विड ही लग रहा होगा, लेकिन जब ये ठंडा होगा चटनी तब काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। इसीलिए इसी तरीके का चटनी हो तभी गैस को ऑफ़ करना है। और ये देखिए आम भी काफ़ी अच्छे से पक चुका है। हम आपको एक इस तरीके से फोक की मदद से प्रेस करके दिखाते हैं। ये देखिए आम जो है काफ़ी अच्छे से पक चुका है और इतना ही लिक्विड ही रहे चटनी तभी गैस को ऑफ़ करना है। अगर आप और ज़्यादा गाढ़ा करने लगेंगे तब चटनी का जो टेस्ट है वो बाद में अच्छा नहीं लगेगा, बहुत ज़्यादा गाढ़ा गाढ़ा लगने लगेगा, इसलिए इतना ही लिक्विडी में गैस को ऑफ़ करना है। तो सबसे पहले इसमें हम थोड़ा सा ऐड कर देंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और मसाला को जो हम तैयार किए थे, मसालों को जिसको हम पीसे थे वो हम एक चम्मच इसमें डाल देंगे। ज़्यादा नहीं डालना है, बस इतना चटनी में एक चम्मच ही मसाला ऐड करना है। तो मसालों को अच्छे से मिक्स कर दिए हैं और आप देख सकते हैं दोस्तों इस चटनी का कलर काफ़ी अच्छा आया, गुड़ की वजह से भी और इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दी है उसके वजह से भी काफ़ी अच्छा कलर आया है। देखने में भी अच्छा लग रहा है, खाने में भी काफ़ी टेस्टी लगने वाला है। तो चलिए इस गैस को ऑफ़ कर देते हैं और इसको हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो सभी चटनी को एक बाउल में निकाल लिए हैं और ये देखिए दोस्तों, जैसे जैसे ये चटनी जो है वो ठंडा होते जाएगा वैसे वैसे ये गाढ़ा होते जाएगा। इसलिए हम आपको बोले थे जब ये थोड़ा सा लिक्विडी हो तभी गैस को ऑफ़ कर देना है। और ये देखिए जो चटनी है पूरे तरीके से ठंडा हो चुका है। और ये चटनी जब पूरी तरीके से ठंडा हो जाए तो किसी भी कांच के बर्तन में आप इसको डाल के रख सकते हैं, पर कांच के बर्तन को अच्छे से धो के और धूप में अच्छे से सुखा ले, इसमें थोड़ा सा भी नमी नहीं रहना चाहिए। तो इस बर्तन में आप इसको डाल के और आसानी से दो महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। पर फ्रिज में रखेंगे तो आसानी से दो महीने चलेगा। अगर आप फ्रिज के बाहर रखेंगे तो पंद्रह दिन तक ये ख़राब नहीं होगा। आसानी से आप इसको पंद्रह दिन तक इंजॉय कर सकते हैं। आप इसको पूरी, पराठा, चपाती, चावल किसी के साथ भी खाएंगे, खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। तो दोस्तों आप लोग भी इस आम की खट्टी मीठी टेस्टी चटनी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।